हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, आज हम लोग complete Lagrange mean value theorem पढ़ने वाले हैं। वो लैग्रेंज mean value theorem कल लास्ट में मैं उतने अच्छे से नहीं बता पाई थी, मैं बोली थी नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, तो आज मैं आप लोगों को उसका प्रूफ भी बताऊंगी और एक दो एग्जाम्पल भी करेंगे और कंप्लीट लेक्चर आज हम लोगों का डेडिकेटेड होगा लैग्रेंज mean value theorem पे। और कल कौन सा वीडियो लेक्चर आएगा, तो कल आएगा आप लोगों का टेलर्स और टेलर, टेलर सीरीज पे आएगा, मैक्लोरिन सीरीज, उसी का एप्लीकेशन है, बस थोड़ा सा एच इक्वल टू जीरो रख देना होता है बस। ओके, तो कल आप लोगों का आएगा टेलर, टेलर, टेलर सीरीज पे। ओके, और आज हम लोगों का mean value theorem चलेगा, तो बस आप लोगों का ये पोर्शन तो कंप्लीट हो जाएगा ना। ये ले-, टेलर्स वाला काम कल मैं कंप्लीट करवा दूंगी, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे सीक्वेंस एंड सीरीज। ओके, तो चलिए आज हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, लैग्रेंज mean value theorem. तो चलिए आप लोग हेडिंग डालिए लैग्रेंज mean value theorem. पहले से मैं नोट्स नहीं बनाई थी, आज अभी लिखना पड़ रहा है। लैग्रेंज mean value theorem लिखिए, Lagrange mean value theorem. Okay, और देखिए इसका स्टेटमेंट क्या है। सबसे पहले तो आप लोग को स्टेटमेंट लिखना होगा, तो आप सभी लिखिए लैग्रेंज mean value theorem का स्टेटमेंट क्या है। तो आप लोग लैग्रेंज mean value theorem आज पढ़ने वाले हैं, ये बता दिए। तो चलिए मैं इसका स्टेटमेंट लिखवाती हूँ। इसका स्टेटमेंट लिखिए, let f x be a function, let f x be a function, let f x be a function defined on A B,
ओ गाड़ी के किराया बस किराया बहुत बढ़ गई।
defined on A B such that, such that it is continuous on A B, such that it is, such that it is continuous on A B। और ये क्लोज्ड ब्रैकेट रहता था। और सेकेंड पॉइंट था it is differentiable, it is differentiable. देखिए मेरे जो नोट्स था ना उसमें प्रूफ नहीं था, इस वजह से मैं आप लोगों को लिख के पढ़ा रही हूँ, नहीं तो उसी से पढ़ा देती। तो सबसे पहले है it is continuous and close bracket A B और it is differentiable on open bracket A B. Third point क्या था, then there exist a real number, then there, then there exist a real number
किराया वाले गिरा किराया।
C belongs to A comma B such that such that f dash c equal to f of b minus f of a divided by b minus a. ये आप लोगों का क्या है, ये है आप लोगों का स्टेटमेंट। आप मेरे पास अभी ब्लैक पेन इधर होगा कहीं पे फेंका हुआ, अच्छा हाँ मिल गया। पहले स्टेटमेंट लिख देती हूँ। ये आप लोगों का क्या है, ये है आप लोगों का स्टेटमेंट। तो आप लोगों का स्टेटमेंट याद रहेगा। स्टेटमेंट है एफ एक्स कोई फंक्शन है जो कि डिफाइंड है a comma b a such that it is continuous and close bracket a to b and it is differentiable on open bracket a to b. Then there exists a real number c belongs to a b such that f dash c equal to f of b minus f of a divided by b minus a. चलिए आप लोग प्रूफ लिखिए। अब प्रूफ देखिए, सब्जेक्टिव एग्जाम होगा ना तो आप लोग का मैक्सिमम क्वेश्चन थ्योरम प्रूफ करने के लिए ही पूछा जाएगा। नहीं, आप लोग देख सकते हैं ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और वहाँ से आप लोग थोड़ा सा पता कर सकते हैं क्या पूछता है, कैसे पूछता है, उसी हिसाब से पढ़िए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक फंक्शन कोई भी कंसीडर कर लीजिए, consider a function, consider a function. कौन सा फंक्शन कंसीडर करना है, कोई भी एक फाइव एक्स कर लीजिए जो कि एक फंक्शन है एफ एक्स, और प्लस ए एक्स कोई एक कांस्टेंट है। ओके, वेयर ए जो है, ए आप लोगों का यहाँ पे लिख लीजिए थोड़ा सा, इसे अच्छे से लिखिएगा तभी मार्क्स मिलेगा ना। Where a is a constant, where a is a constant to be chosen, to do, to be chosen in such a way, in such a way that phi a equal to phi b. इस प्रकार से आप लोगों को चूज करना है कोई भी फंक्शन, ओके, जिसमें फाई ए जो है वो फाई बी के बराबर होगा। ओके, ये आप लोगों को ऊपर में लिखना होता है। ओके, उसके बाद क्या करना होता है, फाई ए बराबर फाई बी है, मतलब now phi a equal phi b. तो आप लोगों का मतलब phi a equal phi b मतलब फाई ए या एक्स के जगह पे मतलब कि ये फंक्शन आप लोग डिफाइन किए ना, दूसरा कलर यूज करती हूँ, हाईलाइटर होगा यहाँ पे, ले आते हैं, काम पड़ेगा। यहाँ पे आप लोगों का ये फंक्शन है, तो फाई ए क्या हो जाएगा, यहाँ से फाई ए आप लोग अगर निकालते हैं तो आप लोग फाई एक्स, एक्स के जगह पे लिखिएगा ए, तो आप लोगों का क्या होगा, देखिए एफ ऑफ ए, देखिए बहुत जगह प्रूफ नहीं करवाया जाता है, बस बता दिया जाता है लैग्रेंज mean value theorem ये होता है और उसका स्टेटमेंट क्या है वो बता दिया जाता है और उससे दो चार क्वेश्चन करवा दिया जाता है। लेकिन एग्जाम, एग्जामिनेशन का कोई ठीक है, कहीं प्रूफ पूछ लिया जाए तो, और सब्जेक्टिव में आप लोग देख रहे होंगे ना, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे होंगे, आप लोग के पास क्वेश्चन बैंक होगा तो ज़्यादातर पूछा जाता है आप लोगों से।
चलिए f of a plus a times of a equal to, अगर बी डालते हैं तो f of b plus a times of b. Okay, तो यहाँ से आप लोगों का एफ ऑफ बी और वो उधर गया तो एफ ऑफ ए और इक्वल टू क्या आएगा, इक्वल टू आएगा माइनस, अगर ए कॉमन ले लीजिएगा तो आप लोगों का बी माइनस ए आएगा। ओके, आप लोग इसको सॉल्व किए तो आया है, ये वाला टर्म है उधर गया है और ये दोनों उधर गया, मतलब कि आप लोगों को थोड़ा सा एक और स्टेप ऐसे समझ में आ गया होगा बस। ओके, यही था। और उसके बाद देखिए क्या है, और ये भी माइनस ये आ गया, तो यहाँ से आप लोग का ए का वैल्यू क्या आया, ए का वैल्यू आया f of b minus f of a divided by b minus a, और ये आप लोग का माइनस में है। ओके, तो आप लोगों का ये इक्वेशन एक फर्स्ट इक्वेशन मान लिए, आप लोग ए का वैल्यू निकाल चुके हैं। उसके बाद आप लोग को क्या लिखना होगा, यहाँ पे लिखिए since f x is continuous on a b, since मतलब आप लोगों को स्टेटमेंट में था ना ये कंटिन्यूअस है, तो since f x is continuous, तो since f x is continuous on continuous on close bracket a to b and a x being a polynomial
चार चार हिस्सा रहे चार हिस्सा ओकर हिस्से कते
polynomial function
कहै छी गलती न कहै छै।
is everywhere continuous. आप लोगों को पता होना चाहिए पोलिनोमियल फंक्शन जो होता है ना वो सभी जगह कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल होता है। ओके, ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए और मैं बताई भी हुई हूँ तो आप लोगों को पता होगा। Is
छोड़ा को तीन जगह डेढ़ कट्ठा जमीन एक कट्ठा सवा कट्ठा जमीन छोड़ा के हिस्सा।
everywhere continuous, everywhere continuous, therefore phi x,
ओ भाई कन्या
therefore phi x being the
भाई बात।
sum of two continuous function. तो देखिए आप लोगों को ये भी प्रॉपर्टीज बताई हुई हूँ, अगर एफ एक्स कोई भी कंटिन्यूअस फंक्शन है तो अगर दो कंटिन्यूअस फंक्शन का सम लेते हैं तो वो भी कंटिन्यूअस फंक्शन ही होता है। तो फाई एक्स जो होगा वो क्या है, दो मतलब कि दो कंटिन्यूअस फंक्शन का सम था। ओके, आप लोग फाई एक्स मानने से देख सकते हैं, ये भी एक पोलिनोमियल फंक्शन है, ये भी एक पोलिनोमियल फंक्शन है। तो हम लोग फाई एक्स को कैसे प्रूव करेंगे, फाई एक्स जो है वो कंटिन्यूअस फंक्शन है, ये एफ एक्स जो है आप लोगों का एफ एक्स, एफ एक्स जो है वो कंटिन्यूअस है और A B and A x जो है ये भी कंटिन्यूअस है। क्यों कंटिन्यूअस है, क्योंकि दोनों के दोनों पोलिनोमियल फंक्शन है, दोनों के दोनों पोलिनोमियल फंक्शन कंटिन्यूअस है तो दोनों का समेशन जो होगा वो भी आप लोगों का कंटिन्यूअस होगा। समझ में आ रहा है मेरी बात, देखिए ध्यान से समझिए। आप लोगों को पहले क्या प्रूव करना है, ये जो पहले तो आप लोगों को एफ एक्स एक मतलब कि एक फाइव एक्स को ये फाइव एक्स माने हैं एक फंक्शन, इसी को जो भी प्रूफ करना है, जो इसी को करना है ना, तो आप लोग एफ एक्स एक फंक्शन है पोलिनोमियल फंक्शन, तो ये भी आप लोगों का कंटिन्यूअस होगा और ये भी कंटिन्यूअस है, दोनों का समेशन भी कंटिन्यूअस होगा। तो वही लिख रही हूँ मैं, is everywhere therefore phi x being the sum of two continuous function, sum of two continuous function, sum of two continuous. अगर आप लोग रेगुलरली सभी के सभी पिछला सेवन लेक्चर अटेंड किए होंगे तो आप लोग को सभी समझ में आ ही रहा होगा। Continuous function f x and a x is continuous,
दू महीना के टाइम लेलकै आठ गो चेक काट काट के देलकै
is continuous on a comma b.
देलकै।
Okay, और सेकेंड पॉइंट क्या लिखेंगे, सेकेंड पॉइंट हम लोग लिखेंगे एफ एक्स जो है एक पोलिनोमियल फंक्शन है, polynomial function everywhere continuous and differentiable होता है, तो उसी तरीके से लिखेंगे as f x is differentiable on a, a b and a x being a polynomial function is everywhere differentiable, मतलब दोनों के दोनों डिफरेंशिएबल होगा। ओके, दोनों के दोनों फंक्शन और दोनों का समेशन जो होगा वो भी डिफरेंशिएबल होगा। तो आप लोग क्या करना है, आप लोग जो ये लिखे हैं ना, जहाँ पे कंटिन्यूअस लिखे हैं वहाँ पे आप लोग को डिफरेंशिएबल लगा के पूरा का पूरा वैसे ही लिख लेना है, और यहाँ पे जो क्लोज ब्रैकेट का यूज किया है वो आप लोगों का ओपन ब्रैकेट का यूज कर लेना है। तो चलिए लिख देती हूँ, as
bank अवधि जो है वो अवधि तक जो है तो उसमें अगर पैसा न डालते आगे वो अगला केस करते।
f x is differentiable on a b and a x being a polynomial, being a, being a polynomial function is everywhere differentiable, is everywhere differentiable, is everywhere differentiable. So phi x, बस ऊपर वाला ही लिख दीजिएगा, यही बीइंग the, उतना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। Being the sum of two differentiable function f x and a x is differentiable on this. तो फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकेंड स्टेटमेंट आप लोग प्रूफ कर चुके हैं। अब तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा also phi a equal to phi b. Okay, thus all the three condition of Rolle's theorem are satisfied by phi x on a b, so there must exist c. तो आप लोगों का यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा, इसके बाद phi a, phi a equal to phi b. आप लोग वो लिख लीजिएगा, वही जो मैं बोली ना, जो यहाँ पे जो ये पूरा लिखा है वो लिख लीजिएगा। उसके बाद लिखिएगा also, also phi a equal to phi b. Okay, also phi a equal to phi b. तो अब हम लोगों को क्या करना है, all the three condition of Rolle's theorem are satisfied by phi x on a b, so there must be exist. तो आप लोगों का कोई एक ऐसा सी एग्जिस्ट करेगा ए से बी में, सच that Such that f dash c equal to, sorry f dash c equal phi dash c, phi, phi माने थे ना हम लोग, phi dash c equal to zero. Okay, just wait, अब ज़्यादा जगह आ गया। Phi dash c, phi dash c equal to zero, तो आप लोगों का फाई एक्स क्या था, फाई एक्स क्या माने थे आप सभी को याद है, f x plus a x, और फाई डैश एक्स क्या हो जाएगा यहाँ से एफ डैश एक्स और यहाँ से ए हो जाएगा। तो आप लोगों का क्या हो जाएगा यहाँ से phi dash c f dash c plus a. Okay, तो आप लोगों का यहाँ से क्या हो जाएगा phi dash c equal to zero. Okay, यही करना था ना, phi dash c equal to zero. तो आप लोगों का phi dash c equal to zero की जगह मतलब f dash c equal to f d f dash c plus a equal to zero. तो आप लोगों को यहाँ से f dash c equal to minus a आया, और आप लोग ए का वैल्यू यहाँ पे निकाले थे, देखिए क्या निकाले थे, minus of f of b minus b minus a और divided by b minus a. तो आप लोग का यहाँ पे माइनस आ जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाई डैश सी का वैल्यू क्या हो जाएगा आप लोगों को एफ ऑफ बी माइनस, देखिए माइनस यहाँ ऑलरेडी है और एक माइनस ऊपर था, तो दोनों माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा। ओके, और आप लोगों का रोल्स थ्योरम तो यही होता है ना, मेन तो प्रूफ यही करना था। क्या प्रूफ करना था, f dash c equal to f of b minus f of a divided by b minus a. आप लोगों का रोल्स थ्योरम इस तरीके से, सॉरी क्या बोल रही हूँ, लैग्रेंज mean value theorem इस तरीके से आप लोगों का प्रूफ होता है। ओके, समझ में आया आप लोगों को कैसे हम लोग प्रूफ किए? I think आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए एक, एक, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दो क्वेश्चन करवा देती हूँ। ओके, उसके बाद आप लोगों का ज़्यादा अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो चलिए देखिए क्या है क्वेश्चन आप लोगों का। क्वेश्चन है verify Lagrange mean value theorem for the function f x equal to this. तो आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोगों को सबसे पहला पॉइंट लिखना होगा polynomial function is continuous on everywhere. Okay, मतलब कि as we know that polynomial function is continuous, so we can say that f x equal to this is a continuous function. पहला प्रूफ, पहला लाइन, पहला स्टेटमेंट। दूसरा क्या था, दूसरा स्टेटमेंट आप लोगों का था ये जो फंक्शन है polynomial function, polynomial function differentiable भी होता है, तो आप लोगों का दूसरा भी प्रूफ आप लोगों को लिखना पड़ेगा, उसके बाद मार्क्स मिलेगा। ओके, आप लोगों को लिखना होगा since a polynomial function is everywhere continuous and differentiable, इतना भी लिख दीजिएगा तो काम चल जाएगा। ओके, आप लोग लिख लिए। पहला जो है क्या लिखिएगा, सबसे पहले, सबसे पहले आप लोगों को लिखना होगा polynomial function is everywhere continuous and differentiable. तो पहला और दूसरा पॉइंट हो गया। और उसके बाद तीसरा पॉइंट क्या करना है आप लोगों को, तो आप लोगों को एक ऐसा सी फाइंड करना है जो आप लोगों को इसके बीच में बिलोंग कर रहा होगा। ओके, थ्री से लेकर फाइव के बीच में एक ऐसा सी होगा जो आप लोगों को फाइंड करना होगा। ओके, तो आप लोग कैसे कीजिएगा, तो आप लोग इसको एफ डैश सी equal to f of b minus f of a divided by b minus a. F of b मतलब बी क्या है, फाइव है, मतलब f of five minus f of three divided by five minus three two हो जाएगा। ओके, तो आप लोगों का ये एफ एक्स ये है, अगर आप लोग इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो आप लोगों का क्या आएगा, तो आप लोगों का इसका मल्टीप्लाई करने पे अगर आप लोग चाहे तो इसका मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, अगर नहीं तो आप लोग ऐसे ही अगर एफ ऑफ फाइव निकाल लीजिएगा तो फाइव में से थ्री गया तो टू, फाइव में से सिक्स गया तो माइनस वन और फाइव में से नाइन गया तो माइनस फोर, ये माइनस से माइनस कट गया तो टू फोर जा एट, तो आप लोगों का एफ ऑफ फाइव क्या आया, एट आया। अब क्या करना है आप लोगों को, एफ ऑफ थ्री निकालना है, तो ये तो थ्री जीरो हो जाएगा अपॉन टू, तो आप लोगों को यहाँ से आ गया फोर। ओके, तो ये आप लोगों का फोर के बराबर है, मतलब f dash c equal to four के बराबर है। तो आप लोग को इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो इसको डिफरेंस देखिए आप लोग इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो डिफ्रेंशिएट करने में बहुत ही आसानी होगा। अगर आप लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो इसको मल्टीप्लाई करने पे क्या आता है वो मैं बता देती हूँ। आप लोग का एक्स क्यूब आएगा और क्या आएगा, minus eighteen x square plus ninety nine x और minus one sixty two. Okay, आप लोग को ये मल्टीप्लाई करने पे ये आएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा तो एक्स क्यू का डिफ्रेंसिएशन थ्री एक्स स्क्वायर, इसका क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स एक्स और plus ninety nine equal to four. और आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो three x square minus thirty six plus ninety five equal to zero. तो आप लोगों का यहाँ से एक्स का value minus b plus minus b plus minus root under d by two है, तो आप लोगों का थर्टी सिक्स प्लस माइनस इसका बी स्क्वायर मतलब छत्तीस का स्क्वायर, छत्तीस का स्क्वायर होता है बारह सौ छियानवे और माइनस ग्यारह सौ चालीस। ओके, और डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा, divided by two into a होता है मतलब सिक्स। ओके, आप लोगों का देखिए अगर स्क्वायर आप लोग को स्क्वायर याद होना चाहिए। ओके, तो आप लोगों का ये इसका वैल्यू क्या आएगा, देखिए इसका वैल्यू आएगा आप लोगों को thirty six plus minus twelve point five nine upon six. तो आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो आप लोग को एट पॉइंट एट और फोर पॉइंट एट आएगा। ओके, एक्स का वैल्यू ये आया और ये आप लोगों का four point four point eight है, वो बिलोंग्स कर रहा है three to the three comma five के बीच में। ओके, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, सच डैट लिख दीजिएगा f dash c equal to f of five minus f of three divided by five minus three. तो hence Lagrange mean value theorem is verified. हम लोगों को वेरीफाई करना था लैग्रेंज mean value theorem, तो आप लोग इतना कर लीजिएगा, कोई भी सी का मतलब सी का वैल्यू निकाल लीजिएगा और बता दीजिएगा ये जो सी का वैल्यू आया है, मतलब जैसे फोर पॉइंट एट आया ना, तो फोर पॉइंट एट है वो बिलोंग्स कर रहा है थ्री कॉमा फाइव के बीच में, तो सच डैट यहाँ पे सच डैट लिख दीजिएगा, such that f dash c equal to f of five minus f of three divided by five minus three, उसका लिख दीजिएगा hence Lagrange mean value theorem is verified. Okay, तो आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर लिए। एक क्वेश्चन मैं आप लोग को होमवर्क के लिए दे देती हूँ ताकि आप लोग बनाइएगा। आप लोग को एक फंक्शन दे देते हैं, X into x minus one into x minus two on zero से वन बाई टू। आप लोग इस क्वेश्चन को होमवर्क में बना के लाइएगा। तो आज पूरा वीडियो जो डेडिकेशन था, मतलब कि पूरा थंबनेल पे ही लिखा था लैग्रेंज mean value theorem, तो आज हम लोग mean value theorem अच्छे से पढ़ लिए। कल क्या पढ़ेंगे, कल हम लोग टेलर्स थ्योरम बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। ओके, तो चलिए, thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, all the best for your next exam. चलिए थैंक यू, बाय।